हेलो दोस्तों, TECHNO DUNIA में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सब सब कैसे होंगे? सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आपके घर पे आप लोगों ने inverter लिया है Single battery का, डेढ़ सौ एच का, ट्वेल्व वोल्ट का, और के साथ दोस्तों हज़ार वी का inverter लिया है। और उसी के साथ दोस्तों घर का जो बड़ा बड़ा लोड होता है, जैसे करके दोस्तों हमारे घर में आमतौर पर होते हैं रेफ्रिजरेटर, washing machine, ये दोस्तों सभी के घर पे आमतौर पे होता है। और मिक्सर ग्राइंडर जो दोस्तों 750 वाट का काफ़ी हेवी लोड का होता है। और अगर आपका Single battery का inverter लिया है तो ग्यारह सौ वी के ऊपर या हज़ार वी के ऊपर डेढ़ सौ एच का battery, जैसे कि आमतौर पे घर पे दोस्तों दो battery का सिस्टम नहीं होता, Single battery का ज़्यादातर घर पे होता है। तो ये जो हेवी सारा लोड होता है, क्या आप चला सकते हैं आपके घर पे? जानने के लिए तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। इसमें दोस्तों सभी डाउट क्लियर कर दूंगा किस तरह से आप चला पाएंगे या फिर चला पाएंगे कि नहीं। तो जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए इसको देख लेते हैं। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि बिल्कुल भी फ्री है। और आगे चल कर आप लोगों का इस तरह का solar रिलेटेड और भी बहुत सारा टेक्निकल रिलेटेड वीडियो का जानकारी सबसे पहले पता चल जाए, तो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे करके दोस्तों मान लेते हैं आपके घर पे दोस्तों तीन पंखा है और तीन से चार एलईडी बल्ब है और उसी के ऊपर हम लोग cooler चलाना चाहते हैं। तो cooler बेसिकली क्या होता है कि पंखे जो होता है cooler का हवा खाने के लिए होता है, और उसी cooler जो है, cooler बेसिकली क्या करता है कि ढाई सौ से तीन सौ वाट के आसपास वो जो है कंज्यूम कर लेते हैं एट ए टाइम। दोस्तों यहीं पे दोस्तों एक बात मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, डेढ़ सौ एच का battery के ऊपर कभी भी अढ़ाई सौ से तीन सौ चार सौ के ऊपर लोड एट ए टाइम मत डालिए दोस्तों, battery का जो है लाइफ जो है कम हो जाता है। अब उसी टाइम क्या कीजिए, आपके घर पे जो पंखा वगैरह है, लाइट वगैरह है, उसी को उस टाइम बंद कर दीजिए और कुछ टाइम के लिए चलाइए दोस्तों, कंटिन्यू मत चलाए। और रोज़ाना चलाएंगे तो प्रॉब्लम आपको battery के ऊपर लाइफ जल्दी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, और जल्दी प्रॉब्लम आपको inverter के ऊपर ही हेवी लोड दबाव पड़ेगा। और उसी के बाद दोस्तों बात आते हैं कि हम लोग का washing machine. हाँ दोस्तों, washing machine आप बिल्कुल चला भी सकते हैं। आपके जो डेढ़ सौ एच का जो battery है उसी के ऊपर हज़ार वी का जो inverter है उसके ऊपर, पर थोड़ा सा दोस्तों इसमें टर्म्स कंडीशन है, मतलब कुछ जगह के ऊपर आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तभी दोस्तों आप जो है आपका जो washing machine है उसको आप अच्छी तरीके से चला पाएंगे। टाइम पे एक दोस्तों कंडीशन आता है, जैसे करके मान लीजिए आपका कपड़ा धो रहा है, उसी के टाइम पे जो है आपका इलेक्ट्रिसिटी चलाएगा और आपका जो कपड़ा धोना ही है, तब दोस्तों आप क्या कर सकते हैं कि आपका घर पे जो हेवी लोड होता है, जैसे करके पंखा चल रहा है और भी ज़्यादा हैवी लोड, जैसे करके टीवी अगर फोर्टी इंची के ऊपर ज़्यादा बड़ा टीवी है तो उसका बंद कर दीजिए, क्योंकि वो सौ से वाट के ऊपर ज़्यादा लोड लेता है। तो उसी टाइप टाइम का आप inverter के ऊपर और आपका जो washing machine है उसको आप चला सकते हैं, पर लोड को कम करके एट ए टाइम उसको दबा मत डालिए दोस्तों डेढ़ सौ एच का battery के ऊपर, और नहीं तो आप ऐसे अब बहुत ही आसानी से चला सकते हैं। करके दोस्तों आपको पता होता है कि हम लोग का जो washing machine होता है दो मोटर होता है, एक वॉश मोटर और एक ड्राई मोटर। तो आपको क्या करना है कि जब आपको inverter के ऊपर ये washing machine को चलाना है तब तो जैसे करके हम लोगों को आमतौर से पता होता है कि जो वॉश मोटर होता है वो लगभग ढाई सौ से तीन सौ वाट का होता है और ड्राई मोटर को भी वैसे ही वाट का होता है। तो एट ए टाइम दो मोटर का आप चलाएंगे तो, तो उसमें क्या दिक्कतें आएगा कि लगभग सात सौ से साढ़े सात सौ वाट का जो दबाव है, जो लोड है एट ए टाइम inverter battery के ऊपर पड़ जाएगा। तो 100 परसेंट आपका inverter जो Overload करके बंद हो जाएगा। तो आप क्या कीजिए कि अगर वॉशिंग करना है तो सिर्फ वॉश का मोटर को ऑन कीजिए, उसके बाद आपका कपड़ा वगैरह जो है उसको धो लीजिए, वॉशिंग कर लीजिए। और उसके बाद कपड़ा वगैरह धो हो जाने के बाद अगर आप inverter से चला रहे हैं तो, अगर आप बिजली से चला रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर inverter से चला रहे हैं तो तब क्या कीजिए कि उसको कर लेने के बाद आप जो सुखाने वाला जो काम होता है, ड्राई करने के वाला, तब दोस्तों ड्राई मोटर को ऑन कीजिए। एट ए टाइम दो मोटर को मत ऑन कीजिए। उसके बाद दोस्तों आता है हमने घर पे जो रेफ्रिजरेटर फ्रिज वगैरह होता है उसको चलाने के लिए। हाँ दोस्तों बिल्कुल आप चला सकते हैं, पर इसमें भी एक थोड़ा सा छोटा टर्म्स कंडीशन है। जैसे करके आपको पता होना चाहिए जो inverter टेक्नोलॉजी वाला फ्रिज होता है, जो नया ज़माने का होता है, तो उसको घर पे इस्तेमाल करने की कोशिश कीजिए ताकि जो है inverter के ऊपर ज़्यादा लोड ना पड़े। वो क्या करता है कि जब पुराना वाला फ्रिज होता है, रेफ्रिजरेटर होता है, आपको पता होगा घर पे, तो एट ए टाइम जब फ्रिज को ऑन करते हैं वो फटाक से दबाव से लोड ले लेता है, तो उसके ऊपर inverter के ऊपर दबाव पड़ जाता है। पर दोस्तों inverter टेक्नोलॉजी क्या होता है कि बीच बीच में वो बंद हो जाता है, जब अंदर का जो टेम्परेचर कूलिंग हो जाता है खुद बंद हो जाता है। उसका जो कंप्रेसर होता है inverter टेक्नोलॉजी वाला वो बंद हो जाता है, कम वाट को कंज्यूम करते हैं। तो उस तरह का जो inverter टेक्नोलॉजी वाला रेफ्रिजरेटर होता है उसको आप चला सकते हैं बेझिझक, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। मैं भी यूज करता हूँ, ये सारा जो कंडीशन टर्म्स बताया इस तरह से मैं भी दोस्तों यूज करता हूँ, अब भी यूज करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। पर पुराना ज़माना का फ्रिज जो है उसको मत चलाइए, क्योंकि वो पहले स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा जो है वाटेज ले लेता है, आपको बैटरी के ऊपर ज़्यादा दबाव पड़ सकते हैं। इसमें भी एक बात आता है, जो inverter होता है वो ज़्यादातर अभी के टाइम पे जो टेक्नोलॉजी inverter होता है उसमें प्योर साइन वेव टेक्नोलॉजी देखने के लिए मिल जाता है, ना कि स्क्वायर वेव। ये ये जो प्योर साइन वेव टेक्नोलॉजी का inverter होता है ये बहुत ही आसान तरीके से inverter टेक्नोलॉजी जो फ्रिज होता है, रेफ्रिजरेटर, उसको आप मतलब चला सकते हैं, क्योंकि उसमें जो है inverter टेक्नोलॉजी का जो फ्रिज है उसमें लगभग एक पंखा जितना सत्तर से अस्सी वाट का कंज्यूम कर लेते हैं पहले स्टार्टिंग में। ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा जो पुराना वाला फ्रिज में रेफ्रिजरेटर में हो सकता है, ठीक है। तो इसको आप मान के चल सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से चल जाएगा अगर आप साइन वेव inverter लगाते हैं। और कैसे साइन वेव का पता चल रहा है कौन सा स्क्वायर वेव है, इसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बना चुका हूँ, वो जाके मेरे चैनल पे है, देख सकते हैं। बाद दोस्तों बात आते हैं आपके घर पे जो मिक्सर ग्राइंडर होता है। हाँ दोस्तों मिक्सर ग्राइंडर हंड्रेड परसेंट आप चला सकते हैं। मैं भी मेरे घर पे जो है इसको चलाता हूँ, क्योंकि जो inverter inverter के ऊपर जो मिक्सर ग्राइंडर चलेंगे हंड्रेड परसेंट तो चलेगा, पर ये दोस्तों जो हम लोगों का जो मिक्सर ग्राइंडर होता है ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों मसाला पीसने के लिए होता है दो से तीन मिनट तक ही ज़्यादा से ज़्यादा चलता है, तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, बहुत ही आसान तरीके से चल जाएगा। घर पे जो मिक्सर ग्राइंडर होता है पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, साढ़े सात सौ इस तरह का वाट पे दिखा जाता है। तो मैं बिजनेस पर्पज़ के लिए बोल नहीं बोल रहा हूँ, घर के लिए पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, साढ़े सात सौ इस तरह के जो है मिक्सर ग्राइंडर मिलता है। तो ये बहुत ही आसान तरीके से चला सकते हैं, पर इसमें अब जो है फ़ैन को भी चला सकते हैं घर में और एट ए टाइम इसको भी चला सकते हैं मिक्सर ग्राइंडर को, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि मैं अभी इसको इसी तरह से इस्तेमाल करता हूँ। दोस्तों पहले से अगर रिकेप की बात कर ले तो, तो cooler जो है उसको चलाने के लिए टोटल घर का पूरा लोड को बंद करना पड़ेगा डेढ़ सौ एच को बैटरी के लिए। उसके बाद जो होता है रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर अगर inverter टेक्नोलॉजी का हो तो एक से दो फैन को आप चला के रख सकते हैं एट ए टाइम। inverter को कोई भी प्रॉब्लम, मतलब रेफ्रिजरेटर को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद आता है मिक्सर ग्राइंडर, वो भी दो से तीन मिनट चलता है। उसी के लिए घर का कोई भी लोड को बंद करने की ज़रूरत नहीं है, वो भी बहुत ही आसान तरीके से चल जाएगा। दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से हज़ार वी का inverter है और डेढ़ सौ एच का बैटरी है, Single battery तो चला सकते हैं। मैं अभी दो साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसी तरह से लोड को कम ज़्यादा करके कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। तो मेरा जो एक्सपीरियंस था आप लोगों के साथ शेयर किया। वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइए। solar रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम है, कुछ सवाल है तो वो भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नया तो जरूर सब्सक्राइब करना। इस तरह का वीडियो देखने के लिए आपको दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। तो चलिए इस तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।